हिंदी पढ़ना सीखें आज की जो कहानी है उसका नाम है बेडिये का अनुरोध शुरू करेंगे पढ़ना एक बेडिया बिमार होने के कारण शिकार करने में लाचार था और कई दिनों से भूका यू ही पढ़ा था एक दिन उसने नदी किनारे एक भेड को पानी पीते देखा तो उसके मुह में पानी भर आया वह कितना बढ़िया भोजन है मेरे लिये बेडिये ने सोचा वह अपनी जगह पर बैठे बैठे बोला प्यारी बेड क्या तुम नदी से मेरे लिये थोड़ा पानी ला सकती हो आज मेरी तबियत बहुत खराब है मैंने कुछ खाया भी नहीं है थोड़ा पानी पीकर मैं बोजन की कोज में जाने लायक हो जाऊंगा बेड समझदार थी बोली बेडिये मामा यदी मैं पानी लेकर तुम्हारे पास आ गई तुम्हे बोजन तलाशना ही नहीं पड़ेगा कहकर बेड विपरीत देशा की और चल दी यदी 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 झाल झाल